नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gurujikaschool में। तो दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए 14 अक्टूबर 2021 के Current Affairs, जो आपको आपके आसपास हो रही घटनाओं से अवगत कराएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ इसे अन्य लोगों को शेयर भी करें। तो दोस्तों ये हमारे आज के प्रश्न। प्रश्न संख्या एक, किस राज्य में ऑक्सीजन पार्क स्थापित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है त्रिपुरा। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव ने 11 अक्टूबर 2021 को अगरतला शहर के बाहरी इलाके में स्थित साला बागान इलाके में एक ऑक्सीजन पार्क का उद्घाटन किया है। यह अगरतला का पहला ऑक्सीजन पार्क है। प्रश्न संख्या दो, किस एजुकेशन कंपनी द्वारा T S S global sustainability award जीता गया है? तो इसका सही उत्तर है कराड़ी पाथ। कराड़ी पाथ एजुकेशन कंपनी ने शिक्षा के लिए T S S global sustainability award 2021 जीता है। यह पुरस्कार विभिन्न क्षेत्रों के साथ शिक्षा के क्षेत्र में उन जिम्मेदार उद्यमों को मान्यता देता है जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों यानी एस डी जी को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। प्रश्न संख्या तीन, आर बी आई द्वारा किस बैंक को लघु वित्त बैंक लाइसेंस प्रदान किया गया है? तो इसका सही उत्तर है भारत पे। भारत रिजर्व बैंक ने 12 अक्टूबर 2021 को सेंट्रम फाइनेंशियल भारत पे संघ को एक लघु वित्त बैंक लाइसेंस प्रदान किया है। नए एस एफ बी को यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक के रूप में शामिल किया गया है। प्रश्न संख्या चार, किसके द्वारा अवार्ड फॉर ग्लोबल बिजनेस सम्मान सी के प्रहलाद जीता गया है? तो इसका सही उत्तर है सत्य नडेला। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ भारतीय अमेरिकी सत्य नडेला को प्रतिष्ठित सम्मान C K Prahalad award for global business sustainability leadership से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार विश्व स्तर पर उन निजी क्षेत्रों के कार्यों को मान्यता देता है जो स्थिरता, नवाचार और दीर्घकालिक व्यावसायिक सफलता के बीच संबंध का उदाहरण पेश करते हैं। प्रश्न संख्या पाँच, भारत ने किस देश के साथ डी ए पी आयात के लिए समझौता किया है? तो इसका सही उत्तर है रूस। भारत ने 12 अक्टूबर 2021 को डाई अमोनियम फास्फेट यानी डी ए पी उर्वरक की आपूर्ति के लिए रूस के साथ एक दीर्घकालिक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। भारत दुनिया में डाई अमोनियम फास्फेट का सबसे बड़ा आयातक है। प्रश्न संख्या छह, सीएम द हैसी यानी मुख्यमंत्री को बताएँ योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो इसका सही उत्तर है मणिपुर। मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने 12 अक्टूबर 2021 को सीएम द हैसी यानी मुख्यमंत्री को बताएँ का शुभारंभ किया है। यह मुख्यमंत्री से सीधे जुड़ने के लिए एक मेगा नागरिक जुड़ाव पहल है। प्रश्न संख्या सात, किस राज्य के करुप्पुर कलमकारी नक्काशी को भौगोलिक संकेत टैग दिया गया है? तो इसका सही उत्तर है तमिलनाडु। तमिलनाडु में करुप्पुर कलमकारी पेंटिंग और कलाकुरिची वुड नक्काशी को भौगोलिक संकेत टैग प्राप्त हुए हैं। यह पेंटिंग एक सूती कपड़े पर बांस के पेड़ और नारियल के पेड़ के तने से बने पेन या ब्रश का उपयोग करके बनाई जाती है। प्रश्न संख्या आठ, किस राज्य सरकार द्वारा नैसकॉम कंपनी के साथ समझौता किया गया है? तो इसका सही उत्तर है कर्नाटक। कर्नाटक सरकार ने National Association of Software and Services Companies यानी नैसकॉम के साथ एक समझौता ज्ञापन में प्रवेश किया है। इसमें तीन पाठ्यक्रम, डिजिटल प्रवाह, कृत्रिम बुद्धिमत्ता और साइबर सुरक्षा के पाठ्यक्रमों को शामिल किया जाएगा। प्रश्न संख्या नौ, आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है तेरह अक्टूबर। आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर वर्ष तेरह अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य जोखिम जागरूकता और आपदा न्यूनीकरण की वैश्विक संस्कृति को बढ़ावा देना है। प्रश्न संख्या दस, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? तो इसका सही उत्तर है अमित खरे। पूर्व आईएएस अधिकारी अमित खरे को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया है। प्रश्न संख्या ग्यारह, पेटा इंडिया द्वारा किस राज्य के पर्यावरण मंत्री को प्रोग्रेसिव बिजनेस कॉन्सेप्ट अवार्ड देने का फैसला किया गया है? तो इसका सही उत्तर है मेघालय। पेटा इंडिया ने मेघालय के पर्यावरण मंत्री जेम्स पी के संगमा को प्रोग्रेसिव बिजनेस कॉन्सेप्ट अवार्ड देने का फैसला किया गया है। उन्होंने पूर्वोत्तर राज्य में शाकाहारी चमड़े का उत्पादन करने के लिए उनकी योजना के लिए सम्मानित किया जाएगा। प्रश्न संख्या बारह, राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान ने किसके साथ मिलकर design innovation for sustainable fashion पाठ्यक्रम शुरू किया है? तो इसका सही उत्तर है यूएनईपी यानी संयुक्त राष्ट्रीय पर्यावरण कार्यक्रम और राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान यानी एनआईएफटी ने संस्थान के सभी छात्रों के लिए design innovation for sustainable fashion पर एक सामान्य वैकल्पिक पाठ्यक्रम की पेशकश करने के लिए हाथ मिलाया है। कपड़ा उद्योग सबसे बड़े वैश्विक उद्योगों में से एक है। प्रश्न संख्या तेरह, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने किस देश को अपना पूर्णकालिक सदस्य बनाने के लिए आमंत्रित किया है? तो इसका सही उत्तर है भारत। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने भारत को अपना पूर्णकालिक सदस्य बनाने के लिए आमंत्रित किया है। भारत दुनिया का तीसरे सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता है। प्रश्न संख्या चौदह, school games and activity development foundation ने किस देश के साथ छठा अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप का आयोजन किया है? तो इसका सही उत्तर है Nepal. School games and activity development foundation ने नेपाल के राष्ट्रीय खेल परिषद के सहयोग से नेपाल में छठी अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप का आयोजन किया है। प्रश्न संख्या पंद्रह, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा कायाकल्प और शहरी परिवर्तन के लिए किस योजना को मंजूरी दी गई है? तो इसका सही उत्तर है अटल मिशन 2.0 केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 12 अक्टूबर 2021 को कायाकल्प और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन 2.0 यानी अमूर्त 2.0 को 2025 से 2026 तक की मंजूरी दे दी है। इस योजना के तहत लगभग 2.68 करोड़ नल कनेक्शन प्रदान करके लगभग 4,700 शहरी स्थानीय निकायों के सभी घरों में पानी की आपूर्ति का 100% कवरेज प्रदान करना है। तो दोस्तों आज की वीडियो की हमारे तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी यहीं समाप्त होती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ इसे अन्य लोगों को शेयर भी करें।